हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल BraintEch में। Guys, today we are going to learn how to reset your laptop password. So दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, जब हम कोई लैपटॉप परचेस करते हैं या मोबाइल परचेस करते हैं तो सबसे पहले हम उसमें password लगा देते हैं। इस password को हम इसीलिए लगाते हैं ताकि हमारा जो डेटा है वो कोई चोरी ना कर ले, और इवन कभी कभी इस password को हम खुद भी भूल जाते हैं। ऐसे में दोस्तों हमारे पास केवल दो ही चॉइसेस होती हैं, या तो हम अपने लैपटॉप को रीसेट करके उसमें नई विंडो डाल दें, या फिर अपने लैपटॉप को मार्केट ले जाएं और ऑफलाइन अपने लैपटॉप के password को क्रैक करवा लें। सो गाइस, ऑफलाइन क्रैक करवाने में हम लोगों के सामने एक प्रॉब्लम होती है, हो सकता है कि आपका डेटा जो है वो कोई चोरी कर ले। सो ऐसी कंडीशन में हम लोगों को ट्रस्ट जो है वो मार्केट में कम रहता है। और यदि आप अपने घर में ही अपने लैपटॉप को रीसेट कर लेते हैं तो रीसेट करने में एक नुकसान ये होता है, जो हम लोगों का डेटा होता है वो लॉस्ट हो जाता है। सो गाइस, डेटा लॉस्ट होने में हम लोगों को सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि हमारा डेटा ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सो ऐसे में दोस्तों आज हम सीखेंगे कैसे हम अपने लैपटॉप के password को यदि भूल जाएं तो रीसेट कैसे करें, ताकि हम अपने लैपटॉप को प्रॉपर तरीके से यूज कर पाएं और कभी ऐसी सिचुएशन आए हम लोगों के सामने, हमारे दोस्तों के सामने या हमारी फैमिली में, तो हम उस समय इस सिचुएशन को बड़ी ही आसानी से हैंडल कर पाए। सो गाइस, चलिए देखते हैं। सो गाइस, किसी भी लैपटॉप के password को रीसेट करने के लिए या फिर उसके password को ब्रेक करने के लिए आपको दो चीजों की जरूरत पड़ती है। पहली चीज एक विंडो की सीडी और दूसरी चीज एक पेन ड्राइव। लेकिन गाइस, आज हम जानेंगे कैसे हम बिना सीडी और बिना पेन ड्राइव के किसी भी लैपटॉप के password को रीसेट कर सकते हैं। सो दोस्तों, सबसे पहले आप अपने लैपटॉप पर एक password लगा लीजिए। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको एक और चीज बता दूं कि आपके पास कोई भी विंडो हो, windows 10 हो, 8.1 हो, 8 हो, 7 हो, या फिर आपके पास लैपटॉप हो, डेस्कटॉप हो, कोई भी डिवाइस हो, आप आसानी से ट्रिक का इस्तेमाल करके अपने लैपटॉप के password को रीसेट कर सकते हैं। यदि आप भूल भी गए हैं तब भी आप आसानी से इससे अपने लैपटॉप के password को खोल पाएंगे। सो गाइस, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, मेरा लैपटॉप यहाँ पर ऑन है और यहाँ पर मैं password जो है ये मांग रहा है, तो मैं यहाँ पर कोई password डालने की कोशिश करता हूँ। एक रॉन्ग password मैं यहाँ पर डालता हूँ और एंटर करता हूँ। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है this password is incorrect. So guys, फिर से मैं यहाँ पर एक password डालता हूँ और एंटर करने की कोशिश करता हूँ, तो देखिए फिर से लिखा हुआ आ रहा है this password is incorrect. मतलब जो मैं password डाल रहा हूँ ये इनकरेक्ट है। सो गाइस, अब आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले अपने लैपटॉप को यहाँ पर नीचे जाना है और यहाँ से आपको करना है इसे शट डाउन। सो गाइस, जैसे आप इसे शट डाउन करते हो आपका लैपटॉप जो है बिल्कुल बंद हो जाएगा। और ऑफ होने के बाद आपको करना क्या है, आपको इसे ऑन करना है और फिर से ऑफ करना है। ये काम आपको 3 से 4 बार करना है। कैसे करना है मैं आपको प्रैक्टिकली दिखा देता हूं। सबसे पहले आपका लैपटॉप जब प्रॉपर तरीके से ऑफ हो जाए तो आपको क्या करना है, पावर बटन को प्रेस करना है। जैसे आप पावर बटन को प्रेस करते हो आपका लैपटॉप जो है वो ऑन होगा।
जैसे आपके लैपटॉप में ये वाली स्क्रीन आती है, आप पावर बटन ऑफ कर दीजिएगा और इसको कंटिन्यू प्रेस करके रखें जब तक आपका लैपटॉप जो है बंद ना हो जाए। लैपटॉप ऑफ होने के बाद आप फिर से इसी बटन को प्रेस करेंगे और फिर से जब वो विंडो आएगी तो हम इसे फिर से ऑफ कर देंगे। ये काम आपको 3 से 4 बार कंटिन्यू करना है। देखिए फिर से ऑन हो रहा है और जैसे ही ये स्क्रीन आती है मैं फिर से इसे पावर ऑफ कर देता हूँ, फिर से ऑफ कर देता हूँ मैं इसे, एक बार फिर ऑन कर लेते हैं। सो गाइस देखिए जैसे चौथी बार ये लैपटॉप ऑन हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है नीचे प्रिपेयरिंग ऑटोमेटिक रिपेयर। जैसे ही ऑटोमेटिक रिपेयर लिखा हुआ आ जाता है आपको फिर इसे ऑफ नहीं करना है, मतलब ये हमारा काम लगभग हो गया है। अभी हमें नेक्स्ट विंडो का वेट करना है। सो गाइस हम लोगों के सामने नेक्स्ट स्क्रीन आ गई है। अभी हमें यहाँ पर क्या करना है, एडवांस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे हम एडवांस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आपके सामने 3 ऑप्शन आएंगे। इसमें हमें ट्रबल शूट पर क्लिक करना है। ट्रबल शूट में जाने के बाद हमें जाना है एडवांस ऑप्शन में। एडवांस ऑप्शन के अंदर हमें क्लिक करना है सिस्टम इमेज रिकवरी पर। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हो आपके सामने ये विंडो आती है। मैंने अभी लैपटॉप में कोई भी पेन ड्राइव या फिर सीडी नहीं लगाई है, मैं डायरेक्टली इसको प्रोसेस को कर रहा हूँ। तो आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं, जरूरी नहीं है आपके पास पेन ड्राइव या सीडी हो, लेकिन मैं आपको पेन ड्राइव से भी दिखा दूंगा किस तरीके से होता है। तो फिलहाल हम डायरेक्ट कर रहे हैं। तो देखिए आपके सामने ये स्क्रीन आएगी, आपको क्या करना है, यहाँ पर कैंसिल पर क्लिक करना है। उसके बाद आप नेक्स्ट करेंगे, फिर उसके बाद आप एडवांस में जाएंगे यहाँ पर और उसके बाद आप कर देंगे इंस्टॉल और ड्राइवर पर क्लिक। जैसे आप ये करके ओके करेंगे आपके सामने जो है ये स्क्रीन ओपन हो जाएगी। इसे मैं फुल स्क्रीन करके दिखा देता हूँ आपको बड़ी स्क्रीन पे। ये देखिए मैंने आपको थोड़ा जूम करके दिखा दिया है। आपको करना क्या है, इस स्क्रीन को आने के बाद आपको this PC पर क्लिक करना है और this PC पर क्लिक करने के बाद आपको सी ड्राइव के अंदर जाना है। सी ड्राइव मतलब जहां पर आपकी विंडो इंस्टॉल्ड है। अब जरूरी नहीं है यहाँ पर जो सी लिख रहा है इसी के अंदर विंडो, आप किसी दूसरी ड्राइव में भी देख सकते हैं। जिस ड्राइव के अंदर विंडो का ये फोल्डर होता है, प्रोग्राम फाइल्स का फोल्डर होता है, यहाँ पर आपकी विंडो इंस्टॉल रहती है। तो आपको बेसिकली करना क्या है, विंडोज नाम के फोल्डर में जाना है। विंडोज नाम के फोल्डर में आपको जाने के बाद ये बहुत बड़ी लिस्ट शो होगी, इसमें काफी सारे फोल्डर्स होंगे। आपको क्या करना है गाइज, इसमें सिस्टम 32 के अंदर जाना है। सो गाइज यहाँ पर सिस्टम 32 फोल्डर जो है वो मैंने आपको दिखा दिया। इस पर डबल क्लिक करेंगे और इसे भी ओपन कर लेंगे। इसे ओपन करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, ये जो फाइल्स आ रही हैं यहाँ पर, इन फाइल्स में आपको सर्च करना है एक फाइल को। फाइल का नाम है utilman। So guys utilman जो फाइल है वो आपको सर्च करनी है। आप डायरेक्टली you type करेंगे तो यू से जितनी फाइल्स होंगी आपके सामने आ जाएंगी, फिर आप आसानी से सर्च कर पाएंगे। या फिर आप और जल्दी फाइंड करना चाहते हैं तो आप UTI लिख दीजिएगा जल्दी से। जैसे आप ये UTI लिखते हो डायरेक्टली आपके सामने जो है utilman वाली फाइल जो है वो शो हो जाएगी। सो गाइज आपको यहाँ पर utilman जो फाइल है इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और इसको रीनेम करना है और इसके पीछे आप कोई भी नाम डाल दीजिए, पूरा नाम चेंज मत कीजिए। इसके पीछे आप कोई भी नंबर डाल दीजिए या फिर कोई भी आप ऐड कर दीजिए कुछ भी वर्ड और एंटर कर दीजिए। एंटर करने के बाद अब आपको यहाँ पर सर्च करना है CMD file को। तो आपको क्या करना है, सीधे CMD type कर दीजिए, आपके सामने डॉस की जो फाइल होती है वो आ जाएगी। आपको फिर से इसके ऊपर भी राइट क्लिक करना है और इसका नाम कर देना है आपको utilman।
सो गाइस, जैसे ये नाम यहाँ पर आप लिख देते हो, आपको एंटर करना है और इस विंडो को क्लोज कर देना है आपको। सो दोस्तों, अब हम इस विंडो को क्लोज कर देंगे क्योंकि हमारा यहाँ का काम जो है वो कंप्लीट हो चुका है। इस विंडो को प्रॉपरली क्लोज कर देंगे और अपने पीसी को कर देंगे हम टर्न ऑफ। टर्न ऑफ करने के बाद आपको अपने पीसी को फिर से ऑन करना है। फ्रेंड्स, आधा काम लगभग आपका हो चुका है, अब आपको कुछ भी नहीं करना। बहुत आसान से स्टेप्स हैं, इनसे आप अपने लैपटॉप के पासवर्ड को बहुत ही इजी तरीके से रीसेट कर पाएंगे। आपको बेसिकली बस ये फाइल वाला काम करना है जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब आपको बस सीधे सीधे अपने लैपटॉप को ऑन करना है। सो फ्रेंड, जैसे आपका लैपटॉप ऑन हो जाता है, आपको करना क्या है, आप उसी स्क्रीन पर पहुंचेंगे जहां पर हमें पासवर्ड डालना था। और अभी भी ये विंडो जो है वो पासवर्ड के लिए बोलेगा। यहाँ पर जैसे ये विंडो आएगी पासवर्ड मांगेगा। आपको करना क्या है, यहाँ पर नीचे तीन आइकन आएंगे, इसमें वेब का आइकन होगा और एक पावर ऑफ का आइकन होगा। बीच वाला जो आइकन है आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं आपके सामने डॉस की स्क्रीन आ जाएगी। आपको यहाँ पर लिखना है control userpasswords2 और एंटर करना है। जैसे आप एंटर करते हैं आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। आपको करना क्या है, बस यूजर में यहाँ पर आपको यूजर नेम दिख जाएगा और इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर रिमूव कर देना है इसके पासवर्ड को। या तो आप इसे रिमूव कर सकते हैं या फिर आप सीधे सीधे इस पर क्लिक करके reset password कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि आप नया पासवर्ड डाल पाएंगे डायरेक्टली। सो मैं यहाँ पर नया पासवर्ड डाल देता हूँ। ये मैंने डाल दिया 123, फिर से मैं डाल देता हूँ एक बार रिपीट करके 123, और दो बार डालने के बाद हम ओके कर देंगे और फाइनली फिर से ओके कर देंगे। तो आपको क्या करना है, रीसेट करना है ऐसे पासवर्ड। अभी हम इस विंडो को क्लोज कर देंगे और हमारे सामने जो मेन विंडो आ रही है यहाँ पर हम डाल देंगे 123 पासवर्ड, जो हमने दोबारा सेट किया था वही वाला पासवर्ड, और एंटर कर देंगे। सो गाइज, आप लोग देख सकते हैं जो लैपटॉप है वो कंप्लीटली ऑन हो चुका है और मैंने अभी तक ना तो कोई पेन ड्राइव लगाई है लैपटॉप में, ना कोई सीडी लगाई है, और डायरेक्टली सीधे केवल इंटरनल प्रोसेस से इसके पासवर्ड को ब्रेक कर दिया, पासवर्ड को रीसेट कर दिया है। आप भी कर सकते हैं, कोई भी विंडो हो, बहुत आसान है। और जो दूसरा तरीका होता है उसमें दोस्तों होता क्या है, आपको एक पेन ड्राइव की जरूरत होती है और ये जो पेन ड्राइव है बेसिकली ये बूटेबल होनी चाहिए। बूटेबल का मतलब इसमें विंडो का सेटअप होना चाहिए। अगर विंडो का सेटअप आपके पास है तो आप इसे लगाकर अपने लैपटॉप में आपको विंडो इंस्टॉल करनी है और विंडो इंस्टॉल करने वाले प्रोसेस में ही आपको रीसेट और रिपेयर करने का ऑप्शन दिखता है। तब भी दोस्तों आपको ये पूरा प्रोसेस करना पड़ेगा। रीसेट विंडो जब आएगी तो आपको अंदर जाकर फिर से वही सिस्टम 32 में जाकर यूटिलमैन जो फाइल है उसको रीनेम करना पड़ेगा, CMD file को, तभी आप जो है वो मेन स्क्रीन पर आकर पासवर्ड को रीसेट कर पाएंगे। इसमें होता क्या है दोस्तों, सभी के पास पेन ड्राइव और CD हो ऐसा पॉसिबल तो नहीं है, लेकिन अगर आपके पास ये दोनों चीजें नहीं है तब भी आप डायरेक्टली सीधे कर सकते हैं। इसका प्रोसेस बहुत आसान है, मैंने आपको बता दिया है। आपको बस अपने लैपटॉप को ऑन ऑफ करना है 3 से 4 बार और उसके बाद आपके सामने ऑटोमेटिक रिपेयर लिखा आएगा और आप उससे अपने लैपटॉप को आसानी से रिपेयर कर पाएंगे। दोस्तों ये जो ट्रिक है मैंने बेसिकली आप लोगों को आपकी नॉलेज इंक्रीज करने के लिए बताई है। आप इसका कोई मिसयूज ना करें, पर्सनली आप इसका यूज करें। पर्सनली आपको अपने पासवर्ड को ब्रेक करना है, आप करके देखें, अपनी नॉलेज को इंक्रीज करें इसके थ्रू।
So guys, आज हमने देखा कैसे हमने अपने लैपटॉप के पासवर्ड को बड़ी ही आसानी से क्रैक कर दिया और आप भी इसे बड़ी आसानी से कर सकते हो। बस सारे स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं, वीडियो एंड तक देखनी है, कोई भी स्टेप आपको छोड़ना नहीं है। सो गाइज, ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए बने रहिए BraintECH में। मैं अमित आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.